पार्ट 11 में हम सीखेंगे ACCL switch ACCL का कनेक्शन करना, यानी ACCL automatic change over current limiter generator और मुख्य पावर के साथ कनेक्शन कैसे करेंगे ये हम आज सीखेंगे। यही ACCL का प्रयोग जनरेटर और मेंस के लिए किया जाता है कि जब पावर नहीं रहेगा तब जनरेटर ऑन हो जाएगा और जब जनरेटर ऑफ रहेगा तो पावर में चलेगा। तो ये देखिए ACCL यानी automatic change over current limiter. Power जाते ही ये सेंस करेगा जनरेटर को, जनरेटर ऑन हो जाएगा, फिर सप्लाई आ जाएगी। यहाँ से जो मेन आएगा पावर का सप्लाई वो आकर के इसमें 3 फेस R Y B और न्यूट्रल यहाँ लग जाएगा मेंस का, और ये है लोड के लिए सेंटर में, और ये आपका जनरेटर का। मैं इंडिकेट करता हूँ इसको भी। ये जनरेटर मैंने एक सिंबल लगा दिया है कि जनरेटर का सप्लाई इधर से निकला है, R Y B और न्यूट्रल, इधर से आर निकला और यहाँ जाएगा, ये R Y B N ऐसे कनेक्ट हो जाएंगे। और ये भी हम वो भी दिखाएंगे आपको। यहाँ से सेंटर में ये है, यहाँ लिखा भी रहता है mains load gen, gen GEN यानी जनरेटर, और RYB वैसे ही कनेक्ट होता है जैसे यहाँ पे है। मेंस RYB neutral, फिर यहाँ लोड को कनेक्ट करेंगे RYB और न्यूट्रल, और यहाँ जनरेटर से जो 3 फेस आएगा यहाँ पर आएगा। वहीं यहाँ पर आपको दिखाई देगा जब आपका पावर सप्लाई रहेगा मेंस का, पोल से जो आया रहेगा पावर, उसका इंडिकेशन यहाँ, जनरेटर का यहाँ, लोड जब चलेगा यहाँ, और ये फेस वाइज ओवरलोड बताएगा आर फेस, वाई फेस और बी फेस में। यहाँ पर आप मैनुअल मोड करके चलाएंगे तो मैनुअल मोड आपको दिखाई देगा। और ये इसका स्विच है, ये देखिए Mains 63 ampere, generator 63 ampere. इधर में देखिए ऑटो मैनुअल सेलेक्टर स्विच ये, और ये रीसेट करने के लिए। तो ACCL यानी कि ACCL मतलब हो गया automatic change over current limiter, automatic change over current limiter generator के साथ कनेक्ट रहेगा। तो Dhanush electric pathshala में आप लोगों का स्वागत है और आज हम ACCL लगा रहे हैं, देखिए, और आप लोगों को भी बताएंगे कि कैसे लगेगा। ऑलरेडी ये जनरेटर का वायर हम लोगों ने ले लिया है और यहाँ पर जनरेटर का लगेगा, लोड और मेंस हम लोग इसके थ्रू ले करके यहाँ पे लगाएंगे और वायरिंग कर रही हैं। उसके बाद अब बताएंगे हम आप लोगों को कि कैसे लगता है, तो इंतज़ार कीजिए, आगे बताते हैं कि कैसे है। ये देख लीजिए एक बार, मेंस, इधर लोड और इधर में जनरेटर, यानी सबका न्यूट्रल अलग अलग आता है, ठीक है ना। ये जनरेटर के लिए है जो केबल को मतलब पावर जाने के बाद ये सेंसिंग केबल जिसको बोलते हैं ना, सेंसिंग केबल। और ये हमारे पास एक ही कलर का वायर है, तो हमने क्या कर लिया, ये मार्किंग कर लिया। ये देखिए, ये रेड, उसके बाद ये येलो और ये ब्लू, ठीक है ना। तो ये RYB हो जाएगा हमारा। ये देखिए टेप लगाया है RYB और ये हो गया ब्लैक। तो ये चार हो गए हमारे RYB, RYB, ये देखिए RYB। अब हम यहाँ मेंस का Connectionn करेंगे। ये आप लोगों को दिख रहा होगा वायर, तो मेन का Connectionn करेंगे और उसके बाद फिर लोड डालेंगे। तो ये मेंस का Connectionn के लिए सबसे पहले हम यहाँ लगाएंगे न्यूट्रल। वो देख लेना है बराबर से लगना चाहिए। देखिए ये बराबर से लग गया। उतना ही टाइट करना है जितना कि ये अच्छा से हो, ये नहीं कि टाइट करके इस टर्मिनल को भी नहीं तोड़ देना है। अब ये हम लगा रहे हैं यहाँ पे आर फेस का हो गया। देखिए एक ही कलर का वायर होने से हमने क्या कर दिया, इधर में रेड मार्किंग कर लिया है। अब ये वाई का डालेंगे, ये हो गया वाई। ये देखिए हम लोगों ने ये कंप्लीट कर लिया। बस ये डी बॉक्स को वायर सेटअप करके लगाना है। जैसा कि मैंने बताया था ना, ये हो गया RYB, ये मेंस का, ये आपका इलेक्ट्रिकल करंट यहाँ पे आएगा। उसके बाद ये जो ब्लैक है इतना, ये देखिए इधर का पूरा एक 3 फेस कनेक्शन आएगा, RYB और ये न्यूट्रल यानी ठंडा वाला, और ये आपका फिर हो जाएगा RY और ये B। ये देखिए ये कहीं कलर का वायर होने की वजह से हमने सिर्फ टेप के माध्यम से सिंबलिंग किया हुआ है, मार्किंग किया है। ये R, ये देखिए पीला कलर का दिख रहा है, येलो, ये है अपना ब्लू और ये ब्लैक जो है आपका न्यूट्रल। और ये जो है ये तीन यहाँ से RYB और ब्लैक, ये जनरेटर का पावर आएगा। देखिए GEN लिखा है ना, GEN generator का, और ये LOAD load जो अपने घर में कनेक्शन जाएगा या जो भी रहेगा यूज के लिए। और ये मेन, ये आपका बिजली जो आएगा यहाँ आएगा। कुल मिलाकर के इस साइड में मेन रहेगा, बीच में आपका लोड रहेगा और यहाँ जनरेटर का पावर रहेगा। अभी देखिए हमारा मेन चालू है, ऑन हो गया है। अभी जनरेटर चलेगा तो ये ऑफ हो जाएगा, यहाँ जनरेटर का पावर आएगा। ये लोड यानी ऑलरेडी हम लोगों ने लोड पे है, लोड पे बोले तो जो आप घर में यूज करोगे इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट, वही किसी में भी ओवरलोड नहीं है, नहीं तो इसका इंडिकेटर जलेगा। देखिए आर करके लिखा, आर फेज, वाई फेज और ब्लू फेज, और यह है मैनुअल मोड। ऑटो करेंगे तो यहाँ से सेलेक्ट करने पे होगा। ये देखिए यहाँ से मैनुअल मोड हट गया है, ऑटो डाला गया है, लेकिन अभी हम नहीं रखेंगे क्योंकि जनरेटर तो है नहीं, तो हम मैनुअल करके रखेंगे। ये रीसेट के लिए देखिए मेंस लोड मैनुअल मोड, और ये हो जाएगा। फिर से अगर हम यहाँ प्रेस करेंगे तो देखिए लिखा है ना यहाँ पे ऑटो मैनुअल सेलेक्टर स्विच है, 63 एम्स मेन और जनरेटर 63। सेंसिंग केबल अभी कनेक्ट नहीं किया है क्योंकि जनरेटर अभी लगने वाला है, तो ये सेंसिंग केबल जाएगा कनेक्शन हो करके, तब पावर जैसे ही जाएगा ना जनरेटर ऑन हो जाएगा। तो उम्मीद है आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।